प्सकार दोस्तो आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तो हमारी टीम पहुच चुकी है इस वक्त हम लोग मौजूद है मिल्कीपूर विधानसभा में मिल्कीपूर विधानसभा की बात की जाए तो काफी एहम हो जा रहा है ये चुनाओ बिजेपी के प्सक्राइब विधानसभा में पहुचे है और कैеля में से कहेंगे इस तरह घुमाएंगे कई लोग यहां पर मौजूद है और ये बजार है यहां पर बात करेंगे ज़यादा ज़यादा लोगों से बजर में बात की जाएगी क्या माहौल है मिलकीपूर की चंते का तरह रहा है कुहन बाजी मार रहा है समय लगा रही है अभी वाजबह समय लगा रही आप चितेगी हम चलते हैं में चलेंगे यह जागा लोगों से बनी चाहते हैं मिल्कीपूर का चुनाओ है काफी ज recommend की बत की जाए तो हमेशा यहां पर आप देखे होंगे कभी यहां पर समाजवादी पाटी बाजी मारती है तो कभी यहां पर बिजेपी बाजी मारती है ऐसे में यह चुनाओ काफी ज़्यादा एहम हो जाता है बहुत एम बजार में कुछ लोग यहां पर बैठे दिखाए दे रहे हैं से हम बात करेंगे समझेंगे कि यहां का जन्ता का जो मून है वो क्या है वो किसके साथ में चर्चा यहां पर समाजवादी बिजेपी बताया जा रहा है कि दोनों में कड़ी टेक कर रहा है तो खड़ो जाए भी आप लोग इसे बात भी कर लेते हैं कुछ है और जानकारी कर ल पार्टी से अफदेश परसाद के लड़के हैं उनको टिकट मिला है तो क्या लग रहा है चंदबानु पास्वान होगा और कौन पार्टी जीतेगी यहां पर जैसा महौल होगा उसा दिखाई देगा आप किसके साथ में तो किसी साथ में नहीं चंदबानु पास्वान का आ ऐसे में चर्चा जो है चंदबानु पास्वान की बेचल लगी पूर्ब यहां से पटियासी रहे तो बाबा गोरग नात रहे ते चली आप से बात करेंगे मिल्कीपूर की जनता का क्या मूड है इस समय चाव चलन पूरा बिधान सभा में यह देख रहे है कि चंद्भान पासवान जी की चर्चा ज्यादा है चंद्भानु पासवान जी की चर्चा जाता है जिए नया क्यों सोचा जा रहा है कुछ कारण तो होगा कुछ कि पुराने किसको नावा गोरगनाथ बाबा गोरगनाथ पूर विधायक भी रहे हैं तो ऐसे में बीजेपी समय ले रही क्या कारण हो सकता है कि टिकट में टाइम बेस्ट कर रही है अब बाजी कौन सी पार्टी मारेगी बाजी अगर चंद्भान पासवान जी टिकट पा जाते तो चुनाव जीच जाएंगे मिल्किपूर बिलान सभा से मिल्किपूर का समझना चाहते हैं आप चंद्भान पासवान की चर्चा कर रहे हैं कि नया प्रत्यासी आना चाहिए तो ऐसे में जो जंता हमारी देख रही है कि अब हवान प्रसाथ से लड़ाई है एहां से कौन सी पार्टी बायुक्त है घ्रचा आप बूस श्यों से बिछ रहे गें किया का और यहां कुछ काम दम्दाववा नहीं है। इसे काम गोरक नाथ पहले जीते हुए थे। हमारे यहां ना कोई रोड बना ना कोई सणक बनी। इसलिए हम लोग उनको सपोर्ट नहीं करते हैं अच्छा गोरगनात के बाद में यहां पर अफदेश परसाज जीते तो उसके बाद कुछ काम हुआ वहां हमारे यहां भी ज्यादा काम नहीं हुआ गराम जराजपुर में कोई खास काम नहीं हुआ है लेकिन फिरहाल कुछ हु गोरगनात में पासवान को चंदबानू पासवान को जी अच्छा चंदबानू पासवान ऐस पास कही हैं किया करण है कि किस वज़े से आप उनको कह रहे है इसलिए क्योंकि हमारे यहां की सबस्जदा चर्चा उनहीं का है अच्छा ज़्यादा है तो ऐसे मैं कुछ लोग बता रहे हैं कि चंदवानू पासवान की यहां चर्चा जादा है और हाला कि आप यह भी नहीं कह सकते हैं कि बापा गोरकणाद यहां से पूर विदायक रहे हैं अब यह पार्टी किसको यहां से परत्यासी बना रही है बिजेपी समय भी ले रही है बिजेपी अपना परत्य यहां पासवान ćी सकते हैं इहां पर महल कुछ बदला बदला लग यहां पर समीकरनौ की ज audiobook अकभी बदल चुकी एक बार यहां से जो की मंतरी भी रहाcing उनको औराके बाबा गोलक नाथ यहां से बिताए पने फिर उसके बाद पांस साल बाज जब चुना हुआ यही की जनता ने बाबा गोलक नाथ को औराके फिर अवदेश परसाथ को जिता है तो यहां की जंता खेला भी करती रहती है चलिए यहां की जंता से ही बात करेंगे ज़र आप कई चुनाव भी देखे होंगे कई सारे चुनाव वोट किये हैं क्या लग रहा है कौन बाजी मार रहा है कौन मजबूत है मिलकी पूर में जहराजपूर हमारी सेट तो बाजपा प पाएगा तो जयराजपूर से भाजपाई को मिलेगा जिताते हैं आप अप्लिकुल पक्का इसका अफदेश-परसाथ भी सुन रहे होंगे कोई सुने जयराजपूर भाजपा का गाड़ है लोग बता रहे हैं मिलकीपूर अफदेश-परसाथ का गड़ है आरे तो बाकी यह पता रहे हम अपने देराज पूर्लिंग की बात करें इस बार को जीतेगा मिलकी पूर से भाई आभी परत्यासी नहीं हम किसको कह दे परत्यासी कोई पत्र आपके साब से कौन जीतना चाहिए इसमें अगर गोरकनाथ के अलावा बदलाओ होगा तो काम बन सकता है ऐसे में मिल गोरकनाथ पूर बिधायक भी रहे हैं क्या लग रहा है कौन बाजी मारेगा पहले तो यह बताईए यहां से अगर कोई नया प्रत्यासी बीजेपी से आएगा तब तो यहां मुंकिन है अगर गोरकनाथ को फिर से टिकट मिला तो यहां की जंता उनसे परेसान है और यहां उनकी प्रतिक्रिया खराब हो जाएगी इसमें कोई सक वाली बात नहीं है नाराजगी है अब उनके प्रत हम ज्यादा कुछ नहीं बोलना चाहते हैं बस इतना जानते हैं कि अगर कोई नया कंडिडेट जैसे कि चंद्रभान पासवान जी छेत्र में ब्रमण पे निकलते है सब लोगों से मुलाकात करते हैं हाल चाल लेते हैं तो जनता के बीच में जो रहेगा जनता उसी को चुनेगी मेरा सीरा कहना है मिलकी पूर की जनता के बीच में जो रहेगा जनता उसी को सुनेगी चलिए एक सवाल फिर हम करी लेते हैं बाबा गुरगनात पूर विधाय कर तो क्या जनता को नहीं रहे हैं अब यहां तो हम नहीं जानते हैं बाकि वो जहां रहे हूं वो जानते होंगे कि यहां जब कभी आए नहीं किसी से समाजबादी का नाम मिल के पुर्दोस्ति-73 से मिठ जाएगा यहां से एगर कोई जैसे की चंद्रभान पासवान जी हमारे लोगों के बीच में आए हैं हम देखें हैं अगर दो साल से वो मेहनत कर रहे हैं अगर वो आएंगे यहां से तो यहां कि सीट एकड़म कंफर्म है कि कौन से बजार पड़ती है यह है जैराजपूर और बरियारपूर के बीच में है जैराजपूर और बरियारपूर को लेके चर्चा तेज है और समाजबादी पार्टी से टक्कर है जी क्या सोच रहे हैं कितने वोटों से आप जी सकते हैं यहां कम से कम एक लाग से ज्यादा वोटों से चुनाव जीतेंगे चंद्रभान पासवान जी तो आप सांसा जी वाली बात कर रहे हैं पचास हजार से जीतेंगे आप कहने का कोई मतलब नहीं वो तो जो कह रहे हैं अधेश प्रसाद जी अब उनकी तु प्रतिक्रिया आला गहना जिसे देखिए अब टिकट भी अगर समाजबादी पार्टी से किसी और को तो भी तो दे सकते थे कोई मतलब है कि अपने खांदान में हम दुब लोग भी कमेंड बॉक्स में अपना जवाब देते रहेगा мал पर समय समाजबादी पारटी क्या लग रहा है आप यहां पर हम कबरेज कर रहे हैं जरूर सुनने को मिलना है कि चन्दबानु पासवान ने या पगड़ अच्छी बना रखी है जंता के बीच में जो इसे में लगाता है हुए समाजवादी मजबूत दिखते हैं कि लगी कभी पी मजबूत दिख रही है पहले से अच्छा करती दिख रही है